हमारे साथ kirit parikh हैं। नेचुरल गैस प्राइसिंग के ऊपर पेट्रोलियम मंत्रालय ने जिस कमेटी का गठन किया था उसके चेयरमैन है। आज कमेटी ने फाइनल रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। कौन-कौन से रिकमेंडेशंस रहे हैं उस पर बात करने के लिए हमारे साथ खुद kirit parikh मौजूद हैं। शुक्रिया सर ET Now Swadesh से बात करने के लिए। रिपोर्ट आज सरकार को आपने सौंप दी है, कई तरह के अहम रिकमेंडेशंस किए गए हैं। मेरा पहला सवाल और बेसिक सवाल ये होगा कि कौन-कौन से ऐसे टॉप रिकमेंडेशंस हैं जिसको कि आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे।
देखिए, दो मेजर रिकमेंडेशन है हमारी। एक तो जो एपीएम गैस है, APM gas is administered price mechanical gas. जो गैस ओएनजीसी और ओआईएल अपने फील्ड्स जिसको उनको पहले एलोकेट किया गया था नॉमिनेशन बेसिस पे, वो गैस में से जो गैस निकलता है वो फील्ड में से इसको एपीएम गैस कहते हैं और इसकी प्राइस सरकार हमेशा फिक्स करती रहती है। हमने कहा कि इसकी प्राइस के लिए एक न्यूनतम फ्लोर होना चाहिए और एक उच्चतम सीलिंग होनी चाहिए और हमने चार प्रतिशत, चार डॉलर्स पर एमएमबीटीयू की प्राइस न्यूनतम फिक्स की है। ये प्राइस चार डॉलर करने के, के रीज़न ये है कि इससे ओएनजीसी और ओआईएल को अपना marginal cost of extracting gas होता है वो इसका, इसको पूरा कवर कर सके। और उच्चतम प्राइस इसलिए नहीं फिक्स किया है कि आजकल दुनिया में गैस प्राइस में बहुत उठाव चढ़ाव हो रहा है, बहुत इंस्टेबिलिटी है और बहुत वेरिएबिलिटी और इसका प्राइस have shot up very high. तो इसके हिसाब से हमने कहा कि भाई ये प्राइस को कंट्रोल करनी चाहिए और ये प्राइस को हमने एक उच्चतम प्राइस बताई है। It is comparable to the cost of imported gas होता है, हमारा इम्पोर्टेड ऑयल है, इसके पर एक ए लगाते हैं, इसके पर हमने एक इसका फ्रैक्शन लेके एक एपीएम गैस डिसाइड किया जाएगा, एपीएम गैस की कीमत डिसाइड। लेकिन ये कीमत जो उच्चतम से ज़्यादा है तो वो अप्लाई होगी, वो नीचे है तो फ्लोर अप्लाई होगा।
ओके, लेकिन इसमें आपने एवरी ईयर इसमें बढ़ोतरी का भी सुझाव दिया है ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर।
हर साल हमने आधा डॉलर प्रतिशत फॉर एमएमबीटीयू बढ़ोतरी के बात की है और ये भी किया है कि एक जनवरी 2027 को इसको कम्प्लीटली फ्री किया जाए सारे इसको फ्री किया जाए, तो इसको कंपेटिटिव मार्केट बन जाएगा, तो दोनों फ्लोर और सीलिंग हटाया जाएगा एंड ओएनजीसी और इनको पूरा ये होगा।
ओके, ओके। सो आप ये कह रहे हैं कि ओल्ड फील्ड से जो गैस निकल रहा है उसको 1 जनवरी 2027 से मार्केट के साथ लिंक कर दिया जाएगा।
करेक्ट, ज़रूर ये बात सही है। और देखिए, सरकार ने अभी तक जो ओएनजीसी की प्राइस कम करते रख, रख, रखी, in past they have kept it even, इसको एक, एक 1.79 डॉलर तक नीचे कर दी थी।
हम्म।
इससे तो ओएनजीसी का कॉस्ट भी नहीं कवर कर, किया जाता था।
कॉस्ट भी नहीं निकल। हम्म।
और इससे क्या होता है कि सरकार को रॉयल्टी कम मिलती है, सरकार को इनका जो डिविडेंड मिलता है भी कम है, कम मिलता है कि सरकार इसका करीब करीब 57% इसका ओनर है।
हम्म। हम्म। ओके।
और, और, जो इसको टैक्स आएगा वो भी कम होता है। तो इस सबकी, सबकी जो इनकम लॉस्ट है वो कंज्यूमर को दिया जाता है, तो इनडायरेक्ट सब्सिडी दे देते थे।
तो इसके अलावा हम कुछ कंपनी से बात कर रहे थे जो 0.5 डॉलर पर एम एम बी टी हर साल बढ़ोतरी का प्रस्ताव सिफारिश आपने की है। उससे कुछ कंपनी जो है वो कह रही हैं कि ये एक एरिया है जिससे उनको दिक्कत हो सकती है, खासकर जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर की कंपनीज है। इसके पीछे की, का क्या रैशनल है, ये बढ़ोतरी का सुझाव आपने क्यों दिया है?
आ, आ, देखो, हर कोई को जिसको ज़्यादा कीमत देनी पड़ती है उसको लगता है कि अच्छा सुझाव नहीं है, लेकिन इस सुझाव के पीछे हमारा ध्येय क्या है?
हम्म।
जो कीमत सीजीडी को दिया जाता है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन वाले को जो कीमत से गैस दिया जाता है, वो कीमत से वो इसके हिसाब से वो पीएनजी प्राइ pressurise natural pipe natural gas household consumers को देते हैं और कॉम्प्रेस Natural Gas पंप को देते हैं फॉर ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए।
हम्म। हम्म। राइट।
तो इसकी कीमत सही होनी चाहिए।
हम्म।
अगर और सही क्या मानते हैं, सही का मायना क्या है कि जो हाउस होल्ड को दिया जाता है एक गैस की कीमत, इनका जो ऑल्टरनेटिव है, उनका जो ऑल्टरनेटिव क्या है, एलपीजी।
हम्म। हम्म।
एलपीजी सिलेंडर से एक कम होनी चाहिए। That is what one should really aim out. Similarly CNG वालों का क्या ऑल्टरनेटिव है, डीजल।
हम्म।
तो डीजल से कम होनी चाहिए।
ओके।
तो हम मानते हैं कि जिस, जिस तरह से हमने एपीएम प्राइस को लिंक किया है इम्पोर्ट प्राइस ऑफ डीजल और, और क्रूड ऑयल के साथ, तो इसके हिसाब से ये हमेशा this would always be true कि इनको इनफ मार्जिन रहेगा कि पीएनजी वालों को ठीक दे और इनको ठीक, ठीक।
इंडस्ट्री का आ, मानना है कि आठ डॉलर से ऊपर जो गैस की कीमतें हैं वो उनको पिंच करेगी, दिक्कतें होंगी। तो आपको लगता है कि 6.5 का रिकमेंडेशन और उसमें अगर फिर से ये बढ़ोतरी होगी और जाहिर तौर पे आठ डॉलर से ऊपर जाना है तो ये इंडस्ट्री के लिए नुकसानदायक, खासकर कंज्यूमर्स के लिए हो सकती है?
वो आठ डॉलर के ऊपर तो कब जाएगा, जब वो हम आ, देश में ऑयल की कीमत भी बढ़ेगी तब जाएगा। तो जब एलपीजी और उनकी कीमत बढ़ेगी तब ये लग, लागू होगा। अगर इसके कम होगा तो कोई इसका खरीदेगा ही नहीं, तो फिर क्या कंज्यूमर्स है वो मार्केट में वो देखेंगे कि सबसे सस्ती चीज़ कौन है और इसका इस्तेमाल करेंगे।
फार्मूले की जहाँ तक बात है, इस वक्त हब फार्मूला है, आपने इसके बजाय दूसरा फार्मूला सुझाया है जो कि क्रूड लिंक्ड हो, वो क्या मैकेनिज्म है, इसके पीछे का क्या रैशनल है?
रेशन इनके पीछे का, का, का रीजंस क्या है, तो ये क्या है कि देखो, एंड बताया मैंने कि इनका जो गैस का जो competing user I mean alternatives है वो सारे ऑयल प्राइस से लिंक है। तो जो ऑयल हम कम से कम कीमत से बाहर से ला सकते हैं इसके साथ इसको लिंक करते हैं, तो इसको इसके हिसाब से तो ये जो एपीएम गैस की प्राइस होगी वो नीचे ही होगी उससे।
क्या ये ऐसा होगा कि जो मंथली प्रोडक्शन है वो जो इंडियन क्रूड बास्केट है उसके टेन परसेंट से लिंक्ड होगा? ये फार्मूला क्या इस तरीके का होगा?
ये मुझे समझ में नहीं आया आप क्या पूछ रहे हैं।
जो फार्मूला आपने क्रूड लिंक्ड करने का दिया है इसको, वो फार्मूला किस तरीके से काम करेगा?
हाँ, तो फॉर्मूला कुछ नहीं है इसमें, यही कहा है कि बस ये जो कीमत है इसके पर व्हाट कहते हैं को स्लोप कहते हैं, दस प्रतिशत स्लोप है, which only means it's a ten percent of that imported price ये है। और इसके ऊपर थोड़ा एडजस्टमेंट किया जाता है, आ, वो क्या कहते हैं उसको, you know, some adjustments are made for royalty etcetera, and इसके हिसाब से प्राइस बढ़ा लगाया जाती है। तो इसमें कोई ज़्यादा फॉर्मूला नहीं है, ये प्राइस है उसके पर slope means how this prices are related in the past, and if you draw the line and you could say the slope of the line, that determines what the price would be.
Difficult fields की अगर हम बात करें, आ, उसके ऊपर कम, आ, कमेटी के, के क्या रिकमेंडेशंस हैं?
आजकल क्या है कि डिफ़िकल्ट फील्ड्स है जो, इसको प्राइसिंग फ्रीडम तो है, लेकिन इसको एक अपर लिमिट वो प्राइस पर लगाई गई है कि प्राइस इससे बढ़ नहीं सकती है। हमने कहा कि बस ये प्राइस को भी, ये लिमिट को भी दूर करना चाहिए, लेकिन there are काफ़ी एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट्स है, ये सब अपसेट हो जाएगा इससे हिसाब से। तो हमने कहा कि इसकी कीमत, ये कीमत जो के ऊपर जो सीलिंग लगाई है वो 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 एक जनवरी 2026 से हटा जाए, एक साल पहले एपीएम के हिसाब से, तो तीन साल के बाद इसको हटाया जाए कि बाद that time all this contracts etcetera will will sort themselves out. और सबको पहले से बताया जाता है कि ये, ये होने हैं, तो नए कॉन्ट्रैक्ट में भी ये इसकी कि they will keep account of these things और इसका ख्याल रख के, ध्यान में रख के ऐसा वो नए कॉन्ट्रैक्ट में जाएंगे।
तो जो फॉर्मूला आपने सुझाए हैं, क्या वो डिफिकल्ट फील्ड से जो गैस निकल रहे हैं उस पर भी लागू होगा?
नहीं, इसके पर तो कोई फॉर्मूला लगाने का सवाल ही नहीं है।
ओके।
आजकल जो फॉर्मूला से वो जो इसके पर सीलिंग लगाई गई है वो एपीएम फार्मूला से अलग है, तो इसको हम टच नहीं करते हैं, तीन साल तक वही रहेंगे। और इसके बाद आ, हमने कहा इसको बिल्कुल हटाया जाए।
ओके, आपने इस बात की भी सिफारिश की है कि Natural Gas को जीएसटी के दायरे में लाई जाए। आ, क्या सरकार को, सरकार ने पहले प्रयास किए भी हैं, तो उसकी शुरुआत कब से करनी चाहिए और कैसे राज्यों को आ, जो कॉम्पनसेशन की जो के तौर तरीके हैं जीएसटी रूल्स के हिसाब से, क्या उनको पाँच साल के लिए कॉम्पनसेशन दिया जाए, कैसे सरकार को एक कंसेंसस बनाने की ज़रूरत है?
या आई मीन जब पहले हमने जीएसटी लागू किया था सभी इकोनॉमी में, तब सरकार ने ये कहा कि पाँच साल तक कोई राज्यों की आमदनी में जो कटिंग कटौती होती है वो हम पूरा करेंगे। तो बस यही तरीका अभी अपनाने का अपनाने अपनाने की ज़रूरत है, क्योंकि तीन राज्यों ऐसा है जो गैस का ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं, एक तो गुजरात, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। और ये लोग को जीएसटी में जाना के सामने, जीएसटी सामने ये लोगों का विरोध ये है कि हमारी जो आवक है वो कम हो जाएगी।
Okay, thank you so much हमसे बात करने के लिए मिस्टर पारिख। तो हमारे साथ थे kirit parikh, Natural Gas के ऊपर जो कमेटी बनी थी उसके चेयरमैन। आज सरकार को इन्होंने अपनी फाइनल रिपोर्ट सौंप दी है और अब सरकार को इस पर फैसला लेना है कि इन जो सिफारिशें हैं उसको कब स्वीकार किए जाते हैं, कब इस पर कैबिनेट का अप्रूवल मिलता है और कब इफेक्टिवली इसको लागू किया जाता है।